हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस का lecture video लेकर आ गया दोस्तों, जिसमें आज हम लोग पढ़ने वाले हैं one of the most important in 10th standard science subject का जो पार्ट टू होता है दोस्तों। आज हम लेकर आ गए हैं आपके लिए चैप्टर नंबर सिक्स। जी हाँ दोस्तों, ये एक ऐसा चैप्टर है जो आप पढ़ लोगे तो आपको एनिमल्स के बारे में बहुत सारी जानकारी मिल जाएगी, क्योंकि ये एक ऐसा चैप्टर है बहुत ही बड़ा, बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही कॉन्सेप्चुअल वाला टॉपिक है और चैप्टर है, जिसमें आप एक एक एनिमल्स के बारे में कि कौन कौन से कैटेगरीज होते हैं, क्लासिफिकेशन कैसा होता है, कौन कौन से अलग अलग कैटेगरीज होते हैं और उनके नाम, ठीक है ना, वो आपको शायद पता भी नहीं होंगे पहले से यार, इतने इतने खतरनाक टाइप के एनिमल्स होते हैं और अलग अलग टाइप के एनिमल्स होते हैं, वो आपको पता भी नहीं होंगे। और आज के इस वीडियो से, यानी कि ये पूरे के पूरे चैप्टर से अगर आप देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो ये जो चैप्टर है बहुत ही बेहतरीन है, ये चैप्टर को पूरा आपको देखना पड़ेगा, एंड तक देखना पड़ेगा, तो ये आपको समझेगा। तो बेसिकली आज हम पढ़ने जा रहे हैं टेंथ स्टैंडर्ड के लिए साइंस टू पार्ट टू का चैप्टर नंबर सिक्स, जिसका नाम है Animal Classification. आज हमारा इस चैप्टर का पहला लेक्चर होने वाला है, that is lecture number one. तो आज सिर्फ बेसिक इंट्रोडक्शन बात करेंगे कि कौन कौन से क्लासिफिकेशन होते हैं एनिमल्स के बेसिक तौर पे, और कौन कौन सा कैटेगरी होता है और उसके पीछे इसका हिस्ट्री क्या है, बैकग्राउंड क्या है, ये सब चीज हम लोग जानेंगे। तो शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम समझने की कोशिश करते हैं कि हमारा जो पृथ्वी है, जब पृथ्वी बना था तो आपको पता होगा कि सबसे पहला लिविंग ऑर्गेनिज्म कौन सा आया था, ये मैंने बहुत बार बोला हुआ है, जो कि था एल्गी। जो एल्गी होता है सबसे पहले हमारे पृथ्वी के ऊपर आया था, जो कि एक लिविंग ऑर्गेनिज्म था। फिर धीरे धीरे बहुत सारी चीजें आने लगे, एल्गी आया, अमीबा आया, paramecium, euglena and so many other आए। फिर प्लांट्स बना, फिर एनिमल्स बने, फिर एनिमल्स में भी लेम्यूर्स आए, यानी बंदर जो थे लेम्यूर्स वाले, ठीक है ना, वो आए धीरे धीरे। उसके वजह से निएंडरथल मैन बने, होमो सेपियन बने, फिर होमो सेपियन सेपियन बने, ऐसे बहुत सारे कैटेगरीज है। फिर जाके एक मॉडर्न मैन यानी ह्यूमन बीइंग का आविष्कार हुआ, यानी हम बने, और हमने इतना ज़्यादा तरक्की कर लिया, इतना ज़्यादा दिमाग चला लिया कि हम आज टेक्नोलॉजी के ऊपर राज कर रहे हैं और टेक्नोलॉजी हमारा गुलाम बन गया है, और इससे हम लोग बहुत सारी चीज़ें अचीव कर पा रहे हैं। जो आप हमारे वीडियोस घर पे बैठे बैठे देख पा रहे हो, ये भी एक टेक्नोलॉजी का ही आ, देखा जाए तो खेल है ना। और ये किसके वजह से पॉसिबल हुआ? हम जैसे इंसान के वजह से ही, जो दिमाग लगाया जिन्होंने अलग अलग चीज़ों के ऊपर कुछ चीज़ें बनाई, तो यार कितना आसान हो गया दुनिया, यानी कि हमने अपनी लाइफ स्टाइल को बहुत ही आसान बना लिया। लेकिन वही काम जानवर अगर कर पाते तो इमेजिन करो, हम जानवर के जैसे घूम रहे होते और जानवर जो होते ये हम जैसे काम कर रहे होते, लेकिन दिमाग किसके पास था? सिर्फ ह्यूमंस के पास था। हम हम भी एक स्पीसीज है ना, एक नॉर्मल से स्पीसीज है, पृथ्वी के ऊपर रहने वाले एक नॉर्मल स्पीसीज है। स्पीसीज मतलब एक तरीके से जीव है, हम लोग लिविंग ऑर्गेनिज्म है, जैसे प्लांट्स है, जैसे एनिमल्स है, जैसे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है, सांप, बिच्छू, ठीक है ना, अलग अलग चीजें हैं। तो कहीं ना कहीं सबसे ज्यादा जो दिमाग था वो हमारे पास था, इसलिए हम यहाँ पे आ गए, ठीक है। और हमें देखो कि यार आए आने के बाद भी ये सब चीज़ पढ़ना पड़ता है कि नहीं, आयरनी। <laughs> ठीक है, कोई बात नहीं, वो सब चीज़ तो पढ़ना है हमारे को, हमको आगे बढ़ना है और कंसेप्चुअल नॉलेज पढ़ना है, तो यार ये सब तो जानकारी रखनी पड़ेगी। तो शुरुआत करते हैं। बेसिकली अगर बात करें कि पृथ्वी के ऊपर बहुत सारे टाइप के स्पीसीज होते हैं, अगर नॉर्मल तरीके से बात किया जाए तो लगभग एनिमल स्पीसीज सात मिलियन है। सात मिलियन सिर्फ और सिर्फ एनिमल स्पीसीज है। आप सोचो यार, इमेजिन करो, सेवन मिलियंस जो है वो सिर्फ और सिर्फ एनिमल स्पीसीज सात मिलियन है यार। सात मिलियन मतलब लगभग कितना होता है दोस्तों, एक मिलियन मतलब दस लाख, मतलब कितने हो गए, ये हो गए सेवेंटी लाख, करेक्ट है, सत्तर लाख। एक मिलियन जो होता है वो दस लाख होता है, करेक्ट है। तो वन मिलियन दस लाख होता है, तो सात मिलियन कितने हो गए, सेवेंटी लाख, यानी सत्तर लाख टाइप के एनिमल होंगे। बाप रे बाप, सोचो यार, हम सिर्फ एक जानते हैं, दो जानते हैं। हमने बचपन में जब हम लोग सीनियर या फिर पहली दूसरी में थे तो आपको एक पढ़ाया जाता था कि L for lion, M for monkey, ठीक है ना, ऐसे टाइप के वाइल्ड एनिमल्स, काउ, बफेलो। बस हम गिन चुन के अगर मैं बोलूँ आपको बोलने के लिए तो आप ज़्यादा से ज़्यादा तीस चालीस एनिमल्स का नाम बोल पाओगे या फिर ऑर्गेनिजम्स का नाम बोल पाओगे। लेकिन यार यहाँ पे आपको क्या बताया जा रहा है कि सत्तर लाख टाइप के एनिमल्स होते हैं, यानी कि जानवर होते हैं जिसमें सब आ गए, सिर्फ जानवर नहीं सब आ गए, जैसे कि माइक्रो ऑर्गेनिजम्स आ गए, इंसेक्ट आ गए, ये सब जानवर का ही पूरा है। ये पूरा जो चैप्टर है ये पूरा एनिमल्स के बारे में है, इसके लिए इसका नाम है Animal Classification. लेकिन इतना कंफ्यूजन मत होना कि एनिमल्स का हो, मतलब होता है सिर्फ और सिर्फ जानवर, जैसे यानी कि काउ, बफेलो, लायन, टाइगर, ये एनिमल्स नहीं है। एनिमल्स में हम सब आ गए, इवन ह्यूमन बींग्स और ऑल्सो ए एनिमल, हम भी एक जानवर है, लेकिन हमने बात करना सीख लिया, इसके लिए हमें अलग रखा जाता है, सोशल एनिमल कहा जाता है, क्योंकि हम बातचीत कर पाते हैं। लेकिन बाकी जो जानवर है जितने भी है, छोटे से छोटा एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म, एक कीड़ा मकोड़ा, जो भी आप सोच लो यार, इतनी सब नॉर्मल चीजें से बात कर रहा हूं मैं, एक बटरफ्लाई से लेके, एक हाउस फ्लाई से लेके, एक अर्थवॉर्म से लेके, जो हमारे पेट के अंदर जो कीड़े रहते हैं, ठीक है ना, टेप वॉर्म वगैरह, वो सब आएगा इसके अंदर। तो इतने इतने टाइप के बारीकी से जितने भी ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट है, सब के सब एनिमल्स जितने भी टाइप के होते हैं। प्लांट्स के बारे में नहीं पढ़ना है, प्लांट्स एक भी नहीं आएंगे, लेकिन सिर्फ एनिमल्स के बारे में पढ़ना है। तो सोचो यार, सत्तर लाख टाइप के, अ, एनिमल्स के कैटेगरीज मौजूद है, और उसमें भी कितने नंबर ऑफ होंगे, तो सोच, सोच लो यार, यानी कि सत्तर लाख टाइप है, लेकिन हर टाइप के कम से कम सौ, दो सौ, पाँच सौ तो होंगे ना, हजारों होंगे, लाखों भी होंगे। तो यार सोचो कितने एनिमल्स होंगे हमारे पृथ्वी के ऊपर। तो इतना बड़ा है हमारा पृथ्वी, इससे एक अंदाजा लग पाता है। और साथ ही मैं अगर बात करूं कि ये जो एनिमल्स है, सत्तर लाख टाइप के एनिमल्स है, सबको याद रख पाना, सबके नाम याद रख पाना, सबके फंक्शंस याद कर पाना, it is next to impossible. यानी कि कोई भी ऐसा इंसान पैदा नहीं हुआ रहेगा जो अकेले के दम पे सत्तर के सत्तर लाख टाइप के एनिमल्स के बारे में इंफॉर्मेशन खुद ही याद रख, अकेले याद रख सके। तो इट इज नॉट पॉसिबल, इसीलिए इसको डिवाइड किया गया है और कैटेगराइज किया गया है समझने के लिए। तो कैसे डिवाइड किया है, तो इसको डिवाइड किया है ग्रुप्स में, इसको डिवाइड किया है ग्रुप्स में, एंड ग्रुप्स को डिवाइड किया है सब ग्रुप्स में, यानी उससे भी छोटा ग्रुप्स में। तो ऐसे अलग-अलग ग्रुप्स हैं, सब ग्रुप्स में ये सब चीज़ का डिवीजन किया गया है, जो कि हम लोग आगे वन बाय वन जो है पढ़ेंगे, ठीक है ना। और इसके सिचुएशन, अ, जहां पे रहते हैं, लोकेशन, इसकी हैबिट्स और बहुत सारी जो चीज़ें हैं क्लासिफिकेशन के हिसाब से पूरा इसको डिवाइड किया है। तो हम लोग इसको थोड़ा सा जो बेसिक क्लासिफिकेशन है, यानी लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं, ये तो एनिमल्स की बात मैं कर रहा हूं, लेकिन लिविंग ऑर्गेनिजम्स की बेसिक क्लासिफिकेशन की बात करें तो वो हम लोग देख लेते हैं कि कौन-कौन से टाइप के लिविंग ऑर्गेनिजम्स के क्लासिफिकेशन होते हैं, ठीक है। सबसे पहले ये मैं आपको बता देता हूं, ठीक है, उसके बाद हम लोग और ज्यादा डीप में जाएंगे, ठीक है, ध्यान से देखना।
लिविंग ऑर्गेनिज्म। तो लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं मेनली दो टाइप के होते हैं, ठीक है ना। अगर मैं बात करूं हमारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स के तो दो टाइप के होते हैं। एक होते हैं आपके प्रोकैरियोट्स, ठीक है, प्रोकैरियोटिक या फिर प्रोकैरियोट्स बोलते हैं, और दूसरे जो होते हैं वो होते हैं आपके यूकैरियोट्स। अब इसका मतलब क्या होता है समझ लो, ध्यान से सोच लो, बाद में आ, पता नहीं चलता आपको और आप आ, को पता नहीं आता है कि याद नहीं आता है कि यार ये एग्जैक्टली है क्या, ठीक है। देखो ध्यान से, प्रोकैरियोट का मतलब होता है ऐसे ऑर्गेनिज्म, ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनके अंदर जो न्यूक्लियस होता है वो वेल डेवलप नहीं होता है। मैं क्या बोल रहा हूं, जिनके अंदर न्यूक्लियस वेल डेवलप नहीं होता है। और आप कंफ्यूज ना हो, इसके लिए मैं डायग्राम बता के बताऊंगा। ये सेल है, हर ऑर्गेनिज्म, हर जानवर, हर ऑर्गेनिज्म सेल से बनता है। ह्यूमन, ह्यूमन बीइंग भी सेल से बने हुए हैं। सेल के अंदर आपको पता है न्यूक्लियस होता है, ठीक है ना। अब ये जो न्यूक्लियस है इसके ऊपर एक लेयर होता है जिसको हम लोग बोलते हैं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। तो होता यह है कि जिसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन प्रेजेंट होता है, ये जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन की जो मैं बात कर रहा हूं, जिसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन प्रेजेंट होता है वो होता है well developed cell, well developed nucleus. तो वो कौन सा होगा, यूकैरियोट होगा। और जिसके अंदर ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं रहेगा, समझ लो ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन को मैंने मिटा दिया, तो जिसके अंदर ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं रहेगा इसका मतलब इसका न्यूक्लियस वेल डेवलप नहीं है, अच्छे से विकसित नहीं है, वेल डेवलप नहीं है, तो वो कौन सा रहेगा, प्रोकैरियोट रहेगा। समझ में आ गया इतना क्लियर है? प्रोकैरियोट का मतलब क्या होता है, यूकैरियोट का मतलब क्या होता है? प्रोकैरियोट का मतलब होता है जिसमें न्यूक्लियस वेल डेवलप नहीं होता है, यूकैरियोट का मतलब होता है जिसमें वेल, न्यूक्लियस वेल डेवलप होता है। तो ये इतना आपको याद रखना है। फिर और डीप में हम लोग क्लासिफिकेशन की बात करते हैं, थोड़ा इसको समझ लो, ठीक है। इसको मैं रफ करता हूं क्योंकि ये चीज आपको समझ में आ गया अभी, ठीक है। अब और थोड़ा डीप में हम जाने की कोशिश करते हैं, इसके क्लासिफिकेशन के अंदर थोड़ा सा और डीप में घुसना है, ठीक है। देखो समझो इसको, ओके, एक सेकेंड। हाँ, अब ये प्रोकैरियोट जो है, अब प्रोकैरियोट की मैं बात करूं कि इसमें कौन से कैटेगरीज के एनिमल आ जाते हैं, तो सिर्फ और सिर्फ इसका एक ही टाइप है जो कि है, इसका एक ही टाइप है जो कि है किंगडम मोनेरा। अलग अलग किंगडम्स होते हैं, हमारा जितने भी एनिमल्स है ना वो अलग अलग किंगडम्स में डिवाइड है। तो किंगडम मोनेरा सिर्फ और सिर्फ इसका इकलौता टाइप है, और मोनेरा के अंदर भी बहुत सारे एग्जांपल्स आते हैं जो हम लोग आने वाले दिनों में एक्सप्लेन करेंगे। लेकिन किंगडम मोनेरा ये आपको याद रखना है, प्रोकैरियोट का अकेला इकलौता एग्जाम्पल, ठीक है, किंगडम मोनेरा। फिर यूकैरियोट की बात करें तो अब ये जो यूकैरियोट्स है ना, ये बहुत बड़ा क्लासिफिकेशन है इसका। तो eukaryotes are divide into two main category, two क्या बहुत सारे कैटेगरीज है। तो मेनली अगर मैं बात करूं कि यूकैरियोटिक दो हिस्सों में डिवाइड है। एक होते हैं इसके अंदर यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिज्म, क्या होते हैं, यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिजम्स, और दूसरे होते हैं ऑब्वियसली आपको पता ही है क्या मैं बात करने जा रहा हूं, मल्टी सेल्यूलर ऑर्गेनिजम्स, ठीक है ना, मल्टी सेल्यूलर ऑर्गेनिजम्स। यानी कि नाम से ही पता चल जाएगा कि पहले तो मैंने बोल दिया कि प्रोकैरियोटिक सिर्फ एक ही होते हैं, यानी एक ही टाइप के ऑर्गेनिजम्स ऐसे हैं जिसमें न्यूक्लियस वेल डेवलप नहीं होता है, प्रोकैरियोटिक की कैटेगरी में आ जाते हैं, वो की है किंगडम मोनेरा के स्पेसीज, किंगडम मोनेरा के जितने भी रहेंगे वो सब इसमें आ जाएंगे। लेकिन यूकैरियोट जो होते हैं जिसमें वेल डेवलप होता है, इसमें दो मेन कैटेगरी है। एक होते हैं यूनिसेलुलर, यूनिसेलुलर नाम से पता चल जाएगा जिसमें सिर्फ और सिर्फ एक सेल रहेगा, यूनिसेलुलर एक सेल वाले ऑर्गेनिज्म जिसके अंदर एक ही सेल है, छोटे से रहेंगे, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, एक सेल से बने हुए, तो यूनिसेलुलर। फिर मल्टी सेलुलर मतलब बहुत सारे सेल से बने हुए ऑर्गेनिज्म, यानी बड़े ऑर्गेनिजम्स हो सकते हैं, इतने बड़े इतने बड़े इंसान जानवर बड़े बड़े वाले, ये सब इसके अंदर आ जाएंगे, ठीक है। अब ये दो मेन क्लासिफिकेशन हो गया। अब ये जो मेन क्लासिफिकेशन है इसमें भी डिवाइड है कि यूनिसेलुलर जो होता है इसमें सिर्फ और सिर्फ एक कैटेगरी है जो कि है किंगडम प्रोटिस्टा। कौन है? किंगडम प्रोटिस्टा, यानी कि प्रोकैरियोट में सिर्फ एक टाइम किंगडम मोनेरा, वैसे यूकैरियोट में यूनिसेलुलर में सिर्फ एक टाइप है जो कि है किंगडम प्रोटिस्टा। अब आ गए मल्टीसेलुलर के ऊपर। अब ये जो मल्टीसेलुलर है इसका क्लासिफिकेशन बहुत ज्यादा डीप में हुआ है। तो ये जो मल्टीसेलुलर है वो दो हिस्सों में डिवाइड है अगेन। ये जो मल्टीसेलुलर है वो दो हिस्सों में डिवाइडेड है। दो हिस्सा कौन सा है? एक ऐसे ऑर्गेनिज्म रहेंगे जिसके पास सेल वॉल जो होगा वो क्या होगा, प्रेजेंट होगा, और दूसरा जो सेल वॉल एब्सेंट होते हैं। तो जिसमें सेल वॉल प्रेजेंट रहता है, सेल वॉल आपको पता ही है, बता देता हूं, अगर नहीं पता तो देख लो ध्यान से कि एक सेल है, तो सेल का जो सबसे बाहर का जो परत होता है ना उसको बोलते हैं हम लोग सेल वॉल। तो अगर सेल वॉल जिसमें प्रेजेंट है तो वो ये वाले कैटेगरी में आएंगे, जिसके अंदर सेल वॉल प्रेजेंट नहीं रहता है तो वो ये वाले कैटेगरी में आएंगे, सेल वॉल एब्सेंट। तो चलो देखते हैं कि कौन से ऐसे कैटेगरी होते हैं, ठीक है ना। तो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म फिर से दो हिस्सों में डिवाइड है, एक होता है सेल वॉल जिसके अंदर है, एक के अंदर जिसमें सेल वॉल प्रेजेंट नहीं होंगे। अब जिसमें सेल वॉल प्रेजेंट होता है दोस्तों वो भी दो हिस्सों में डिवाइडेड है। जिसमें सेल वॉल प्रेजेंट होता है ये भी आपके दो हिस्सों में डिवाइडेड है, ठीक है ना। अब ये दो हिस्सा कौन सा है देख लेते हैं। तो पहला हिस्सा ये है जिसमें सेल वॉल प्रेजेंट है और वो दो हिस्सों में डिवाइडेड है। पहला हिस्सा ये है कि वो होते हैं ऑटोट्रॉप्स। ऑटोट्रॉप्स यानी कि जो अपना खाना खुद बना सकते हैं, और दूसरे होते हैं हेटेरोट्रॉप्स यानी कि वो अपना खाना खुद नहीं बना सकते हैं, उनको किसी और के ऊपर डिपेंडेंट रहना पड़ता है। तो ऑटोट्रॉप्स और हेटेरोट्रॉप्स ये दो समझ में आ गया। अब ये जो ऑटोट्रॉप्स और हेटेरोट्रॉप्स है इसमें भी अगर क्लासिफिकेशन की बात करें तो एग्जाम्पल के तौर पे ऑटोट्रॉप्स के अंदर जो किंगडम होता है, आप सभी को पता है कि कौन से ऐसे स्पीसीज है जो अपना खाना खुद बना पाते हैं। ऑब्वियसली आपको पता है किंगडम प्लांटे, यानी कि जितने भी टाइप के प्लांट्स होंगे ना वो ये वाले किंगडम के अंदर आ जाएंगे, किंगडम प्लांटे के अंदर आ जाएंगे। क्लियर है? वैसे हेटेरोट्रॉप्स कौन होगा? जो अपना खाना खुद नहीं बना सकते लेकिन उसके पास सेल वॉल प्रेजेंट है ना, ठीक है, तो अपना खाना खुद नहीं बना सकते लेकिन उसके अंदर सेल वॉल प्रेजेंट है। तो इसके अंदर जो एग्जांपल्स आते हैं और किंगडम जो आता है ये होते हैं किंगडम फंगाई, फंगस वाले, किंगडम फंगाई, ये तो आपने नाम सुना ही होगा, फंगस। जितने भी टाइप के फंगस होते हैं जैसे mushroom, it is a type of fungus, वो है तो सेल वॉल वाला यानी कि सेल वॉल के कैटेगरी में आता है, लेकिन वो एक ऐसा है जिसके अंदर क्लोरोफिल पिगमेंट प्रेजेंट नहीं होता, मतलब वो खुद से खाना नहीं बना सकता, इसी के लिए वो किसी और के ऊपर डिपेंडेंट होता है, इसीलिए तो नाम इसका हेटेरोट्रॉफ्स है। आपने देखा होगा ना, लकड़ी वगैरह के ऊपर ग्रो करता है, किसी और पेड़ के ऊपर ग्रो करता है, ठीक है, हेटेरोट्रॉफ है ना। तो इसका एग्जाम्पल है किंगडम फंगस, उसके अंदर जितने भी फंगस आ जाएंगे सब आ जाएंगे इसके अंदर। अब बचा कौन सा वाला, सेल वॉल जिसमें एब्सेंट है, जिसमें सेल वॉल होता ही नहीं है। तो ऐसे कौन से स्पीसीज है? तो ऑब्वियसली आपको पता है कि जिसमें सेल वॉल एब्सेंट होता है वो सिर्फ एक ही टाइप के ऑर्गेनिजम्स होते हैं, जो कि होता है दोस्तों किंगडम एनिमलिया। एनिमलिया, एनिमलिया मतलब एनिमल्स, एनिमलिया मतलब it is a scientific name. Animalia, Plantae बोलते हैं, फंगी बोलते हैं, फंगस, फंगी मतलब फंगस, प्लांटे मतलब प्लांट्स, एनिमलिया मतलब एनिमल्स। तो ये जो टाइप के जो मैंने क्लासिफिकेशन बताया, ये एक नॉर्मल सा लिविंग क्लास ऑर्गेनिज्म का क्लासिफिकेशन है जिसमें हमने देख लिया। क्लियर है? तो यही बेसिक क्लासिफिकेशन है और ये आपको छोटे स्टैंडर्ड से लेकर बड़े स्टैंडर्ड तक जब तक आप बायोलॉजी रिलेटेड सब्जेक्ट पढ़ोगे ये काम आएगा। तो इसको नोट डाउन भी कर सकते हो और इसको याद रख सकते हो, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। समझ में आ गया दोस्तों? ये था सबसे बेसिक क्लासिफिकेशन कि क्या होता है Animal Classification और किसके हिसाब से डिवीजन हो गया। तो इंट्रोडक्शन वाली पॉइंट हमने सब चीज डिस्कस कर दी है। क्लियर है? अब हम चलते हैं, एक चीज आपको मैं बताना चाहूंगा जो कि है हिस्ट्री ऑफ Animal Classification, कि ये जो एनिमल्स होते हैं इनका क्लासिफिकेशन किस आधार पे किया जाएगा और इसके पीछे हिस्ट्री क्या है। तो वो थोड़ा सा टॉपिक पढ़ेंगे, फिर इसके पीछे हम लोग थोड़ा बेनिफिट्स जानेंगे कि Animal Classification का बेनिफिट्स क्या है, उसको डिस्कस करेंगे, फिर आज का लेक्चर को स्टॉप करेंगे। टेंशन मत लेना, आराम आराम से पढ़ेंगे। बहुत बड़ा चैप्टर है हमारा, ऑलमोस्ट 99% चैप्टर ऑलरेडी कंप्लीटेड है, बस गिने चुने एक दो चैप्टर बचे हुए उसको हम लोग कंप्लीट करा रहे हैं। तो आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं, आपका सिलेबस बहुत ज्यादा आगे है, टेंशन मत लेना। आगे क्या मतलब कंप्लीट ही है 99%, ठीक है, टेंशन बिल्कुल नहीं लेना। ओके, अब इसको मैं रफ करता हूं, जो कि हम लोग अभी नेक्स्ट टॉपिक पे जाएंगे ना, ठीक है। इसको मैं रफ कर लेता हूं, उम्मीद करता हूं आपने इसको स्क्रीनशॉट ले लिया होगा या फिर आप नोट डाउन भी कर सकते हो अगर आप चाहोगे तो, ठीक है। ठीक है, चलिए रफ हो गया हमारा। अभी मैं नेक्स्ट हेडिंग डाल रहा हूं जो कि है आप लोग का हिस्ट्री ऑफ Animal Classification, कि क्या हिस्ट्री है इसके पीछे, history of Animal Classification. Okay, ठीक है। अब देखते हैं हिस्ट्री क्या है। अब देखो हिस्ट्री के नॉर्मल अगर मैं बात करूं कि हर टाइप के क्लासिफिकेशन के पीछे कहीं ना कहीं बहुत सारे बायोलॉजिस्ट, साइंटिस्ट और जो नॉर्मली ये सब फील्ड में जो काम करते हैं उनका एक बहुत बड़ा रोल है। तो नॉर्मल तरीके से अगर मैं एक्सप्लेन करूं तो एक बहुत ही फेमस ग्रीक फिलोसोफर थे जिनका नाम था एरिस्टोटल। ये आपने नाम सुना होगा। एक बहुत ही फेमस कौन थे? ग्रीक फिलोसोफर, जिनका नाम था दोस्तों एरिस्टोटल। ठीक है, एरिस्टोटल नाम था उसका, उनका। तो एरिस्टोटल जो थे इन्होंने ये सबसे पहले करने की सोची और उन्होंने बोला कि यार क्यों ना हम एनिमल्स के ऊपर स्टडी करें और इनके क्लासिफिकेशन के एक लिस्ट बनाएं। तो इन्होंने ये सोचा था और Animal Classification के ऊपर वो एक सबसे पहले व्यक्ति थे जिन्होंने काम करना और फोकस करना शुरू किया था। ठीक है, तो जो एरिस्टोटल थे उन्होंने क्लासीफाई किया था एनिमल्स को according to the criteria of the body size, habits and habitats, यानी कि, कि जितने भी टाइप के एनिमल्स रहेंगे उनकी बॉडी का साइज कितना है, जैसे कि कुछ बहुत छोटे होंगे जो हमें दिखाई भी ना दे, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, कुछ उससे थोड़े से बड़े हो जो हम देख पाए, उससे थोड़े बड़े हो, उससे थोड़े बड़े हो, कुछ बड़े हो, कुछ हमारे हाइट के हो, कुछ हमसे भी बड़े हो। तो इस हिसाब से बॉडी साइज के हिसाब से उन्होंने क्लासिफिकेशन किया। यानी कि जो हिस्ट्री है इसके पीछे जो एरिस्टोटल ने बताया, तो उन्होंने उस चीज के यानी एनिमल्स के बॉडी साइज के बारे में, फिर उनकी आदतें क्या है, हैबिट्स क्या क्या है, क्या खाते हैं, क्या पीते हैं, कब सोते हैं, किधर, ये सब ये सब करते हैं, तो हैबिट्स हो गया। फिर एक होता है हैबिटेट्स, हैबिटेट्स का मतलब होता है कहां पे रहते हैं, उनका लोकेशन क्या है। तो ये सब कुछ गुण वगैरह देख के उनके क्लासिफिकेशन करने का ये तरीका था। यानी एरिस्टोटल जो थे वो इन तरीके से क्लासिफिकेशन करने के बारे में सोचते थे। लेकिन जैसे आपको पता है कि धीरे धीरे जब किसी एक इंसान कुछ चीज शुरू करता है तो उसको देख देख के बहुत सारे लोग आगे बढ़ते हैं। तो इनके पीछे भी बहुत सारे ऐसे साइंटिस्ट वगैरह ने उन्होंने बहुत सारा काम शुरू करने लगे। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर फिर थियोफ्रास्टस, प्लिनी हो गए, जॉन रे हो गए और लीनियस। ये तो बहुत फेमस है, लीनियस का नाम मैं मेंशन करूंगा। तो लीनियस आपको पता ही है फादर ऑफ द बायोलॉजी माने जाते हैं। तो लीनियस ने भी ये सब काम करना शुरू किया और क्लासिफिकेशन करना शुरू किया, ठीक है ना। तो ऐसे बहुत सारी चीजें, यानी कि बॉडी का ऑर्गेनाइजेशन कैसा है, सेल स्ट्रक्चर कैसा है, उनके कौन कौन से टाइप्स है, सेल्स कितने हैं उनके अंदर, क्रोमोसोम्स कितने हैं, बायोकेमिकल प्रॉपर्टीज कितनी है, ये सभी चीज को देखते नजर मद्देनजर रखते हुए इन्होंने बहुत सारे टाइप के क्लासिफिकेशन किए एंड बहुत सारी चीजें देखी गई इस टाइप के क्लासिफिकेशन के अंदर, ठीक है दोस्तों। लेकिन जो डिटेल्ड होगा ना क्लासिफिकेशन के अंदर कौन कौन से एनिमल्स अलग अलग कैटेगरी में कैसे क्लासीफाई किया है, वो हम लोग पढ़ेंगे हमारे लेक्चर नंबर टू में। आज सिर्फ सिंपल सा इंट्रोडक्शन है बहुत सारा, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इसमें से भी क्वेश्चंस एग्जाम में बनते हैं जो मैं आपको बता रहा हूं। तो उम्मीद करता हूं कि ये जो हिस्ट्री है वो आपको समझ में आ गया होगा कि क्या क्या चीजें और कौन कौन से साइंटिस्ट इसके पीछे लगे थे और उनका क्या तरीका था। क्लियर है। अब इसमें एक और चीज है कि आपको पढ़ना है कि क्या बेनिफिट है, यानी कि जो हमने इतने सारी चीजें जो पढ़ी अभी Animal Classification में, क्यों करना है यार, कभी सोचा है या हम लोग क्यों पढ़ाया जा रहा है? एनिमल को क्लासीफाई करें, हमको क्या लेना देना है, हम तो इंसान है, <laughs> ऐसे सोचते होंगे ना यार, करेक्ट है। तो यार देखो एक बहुत ही अच्छी चीज है कि यार देखो, अगर आपके माँ बाप ने आपको नाम नहीं दिया होता, ठीक है, आपके माँ बाप ने आपको नाम नहीं दिया होता तो आपका एडमिशन कहाँ होता? आप करवा भी लेते तो आपको क्या नाम से बुलाया जाता? क्योंकि देखा जाए तो नामकरण करना, नॉमेनक्लेचर करना, it is one of the most important thing. और नामकरण के साथ ही साथ आपको एक पहचान अलग मिलती है और उससे आपका क्लासिफिकेशन होता है, आपका जेंडर डिस्क्रिमिनेशन नहीं होता है। यानी कि सबसे पहले अगर आप एक बॉय हो तो आपको रख, अलग रखा जाएगा ना, ए बॉयज वाले अलग हो जाओ, गर्ल्स वाले अलग हो जाओ, तो इस तरह से कैटेगराइज किया जाता है। तो यानी कैटेगराइज करने के लिए, क्लासीफाई करने के लिए कहीं ना कहीं हमें उस चीज को यहां पे क्या करना पड़ता है दोस्तों, क्लासीफाई करना पड़ता है। यानी कि कहीं ना कहीं एक अलग रखने के लिए और सिंपल सा एक पैटर्न में अरेंज करने के लिए हमें क्लासिफिकेशन जरूरी होता है। इसीलिए हम पढ़ने जा रहे हैं अभी अगला टॉपिक जिसका नाम है बेनिफिट्स, कि क्या क्या फायदा है एनिमल्स को क्लासीफाई करके, एनिमल्स को क्लासीफाई कर करके हमें क्या फायदा है। तो सबसे पहले एक चीज हमें समझ में आता है कि स्टडी ऑफ एनिमल्स, जितने भी अलग अलग टाइप के हम लोग ने एनिमल्स को क्लासीफाई कर दिया उसके बारे में हम उतना ही अच्छे से पढ़ पाएंगे, और एनिमल्स के बारे में जितना पढ़ पाएंगे उतना हमारे लिए भी अच्छा है, क्योंकि बहुत सारे एनिमल्स ऐसे हैं जो हमें काम आते हैं, बहुत सारे एनिमल्स के हेल्प से हम लोग बहुत सारी चीजें कर सकते हैं। स्टडी ऑफ एनिमल्स दूसरा ये है कि हम जो है अगर कुछ एनिमल्स के बारे में पढ़ते हैं तो पूरा का पूरा उनका जो एंटायर ग्रुप रहता है, पूरा का पूरा एंटायर जो ग्रुप होगा, इनका बहुत बड़ा जो ग्रुप होगा, उनके बारे में पढ़ पाएंगे। यानी कि सिर्फ कुछ एनिमल्स के बारे में पढ़ लिया तो पूरे स्पीसीज के बारे में हमें पता चल जाता है। फिर हमें एक आइडिया मिलता है कि इवोल्यूशन कैसे हुआ, idea of the evolution, idea of evolution. जैसे कि मैंने आपको बताया कि हम जो थे सबसे पहले एक बंदर थे, ह्यूमन बींग्स नहीं थे ना, तो बंदर धीरे धीरे अपने आप को अपग्रेड करते गए, चेंजेस लाते गए, बहुत सारी चीजें होती गई, एटमॉस्फेयर के चेंजेस के हिसाब से खुद भी चेंज होते गए, धीरे धीरे इवॉल्व होते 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 हम एक ह्यूमन बींग्स बन गए, होमोसेपियन सेपियन बन गए। और आज देखो हम कितना दूर तक आ गए और कितना ज्यादा टेक्नोलॉजी वाली चीज अडाप्ट कर पाए। तो ये सब किसके वजह से पॉसिबल हुआ? इवोल्यूशन के वजह से। तो यार हमने जब लेम्यूर्स के ऊपर स्टडी किया होगा तब जाके समझा होगा, यानी कि कहीं ना कहीं हमें इवोल्यूशन को समझने के लिए एनिमल्स का क्लासिफिकेशन करना जरूरी है और उसके ऊपर स्टडी करना भी बहुत जरूरी है। और एक और चीज है, अगर नॉर्मली बात करूं कि एनिमल्स जो है इससे इजीली आइडेंटिफाई हो जाते हैं, for easy identification, easy identification. अब जैसे कि एग्जांपल के तौर पे बहुत सारे जानवर है तो आप बता सकते हो ना, this is a lion, this is a tiger, this is a cow, this is a buffalo, this is a cat, this is a dog, कर सकते हो कि नहीं? इमेजिन कर लो आप खुद एक क्लास में जब रहते हो तो आपके नाम अलग अलग है, तो आपको आइडेंटिफाई किया जाता है ना, this is Rahul, this is Neha, this is Rohan, this is Sonakshi, अलग अलग नाम जो होंगे तभी तो दिया जाता है नाम, नहीं तो सबके एक ही नाम हो जाते हैं, ए लड़का इधर आ, ए लड़का इधर आ, किसका किसको बोलते। समझ में आ रहा है दोस्तों? एक बेसिक एग्जाम्पल बता रहा हूँ यार, बहुत कॉमेडी वाली चीज है लेकिन इग्नोर कर दो, ठीक है। तो यार ये समझो, वैसे ही हमारे ईजी आइडेंटिफिकेशन के वजह से हम जानवर को पहचान पाए, इसीलिए हमें क्लासिफिकेशन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। और साथ ही में हम लोग को एक रिलेशनशिप समझ में आता है एनिमल्स के बारे में और अदर लिविंग ऑर्गेनिजम्स, यानी कि जितने भी अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स है वो कैसे दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं। जैसे आपको पता होगा कि कुछ हर्बिवरस एनिमल होते हैं उसके ऊपर कार्निवरस एनिमल डिपेंडेंट होते हैं, कुछ घास खाने वाले एनिमल होते हैं उसके ऊपर कुछ मांसाहारी एनिमल होते हैं। तो यानी कि हर न, जितने भी टाइप के एनिमल्स है कहीं ना कहीं एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट है, इसीलिए इसीलिए क्या होता है फूड चेन जो है वो चलता रहता है। समझ में आ रहा है? थोड़ा फास्ट बोलने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है, लेकिन उम्मीद कर रहा हूं कि आपको ये चीज समझ में आ रहा होगा जो मैं बात बोलने की कोशिश कर रहा हूं। फिर साथ ही में अलग-अलग रोल्स के बारे में पता चलता है कि कौन से जानवर का क्या रोल है, कहां पे रहता है, किस तरीके से फॉलो करता है। तो जनरल इंफॉर्मेशन और एक जनरल इंटरेस्ट की बात होती है, इससे हमें बहुत सारी चीजें समझ में आता है। और एनिमल्स ने किस हिसाब से अपना एडाप्टेशन किया है, किस हिसाब से अपने लाइफ में बहुत सारे चेंजेस लाए, ये सभी चीजें भी हमें इसी क्लासिफिकेशन के हिसाब से समझ में आता है। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो बस यही था आपका टॉपिक जिसमें हमने ओवरऑल आज की अगर मैं बात करूं, हमने बहुत सारी चीज कवर किया, बेसिक इंट्रोडक्शन, क्लासिफिकेशन, कौन-कौन से लिविंग ऑर्गेनिज्म के कैटेगरी से कितने साल पहले फॉर्मेशन हुआ, कितने बिलियंस एनिमल्स के क्लासिफिकेशन है और वगैरह वगैरह बहुत सारी चीज पढ़ी। फिर हमने देखा कि हिस्ट्री क्या है, इसके पीछे बेनिफिट्स क्या है, ये सब चीज डिस्कस किया। अब एक्चुअल में जो क्लासिफिकेशन है अकॉर्डिंग टू सम क्राइटेरिया वो कैसे होता है, कॉर्डेट्स क्या होता है, नॉन कॉर्डेट्स क्या होता है, ये सभी चीज हम डिस्कस करेंगे। एक्चुअल में टॉपिक जो है बहुत ही बेहतरीन वाला, वो सब शुरू होगा हमारे लेक्चर नंबर टू से, ठीक है। तो ध्यान से देखिएगा अगला लेक्चर भी, क्योंकि वो सब चीज फाउंडेशन क्रिएट करेगा आपका और इसके आगे आने वाले लेक्चर्स आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, तो बिल्कुल इग्नोर मत करना।
ये चैप्टर पूरा का पूरा स्टडी करने की कोशिश करना, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही, हमारा पहला लेक्चर यहीं पे समाप्त करता हूँ, जल्द लेकर आ जाऊंगा आपके लिए लेक्चर नंबर टू। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा है दोस्तों प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा। ये चैप्टर जो आप लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे थे वो हम लोग लेकर आ गए हैं, तो प्लीज आपको कैसा लग रहा है प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा। वीडियो अगर पसंद आए दोस्तों तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर से कर देना अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को, फटाफट से शेयर कर दो और बताओ यार हम लेकर आ गए आपके लिए टेंथ स्टैंडर्ड के लिए साइंस टू का चैप्टर नंबर सिक्स जो आप लोग डिमांड कर रहे थे कंटिन्यूअसली, तो हम फाइनली लेकर आ गए हैं, तो शेयर कर देना अपने सारे दोस्तों को। और साथ ही में दोस्तों अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में एक बेल आइकन होता है उसको भी प्रेस कर देना, ताकि जब भी हम लोग फ्यूचर में कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.